दोस्तों, सामने दिखने वाली यह चीज़ आपके मोगरे के पौधे को फूलों से भर सकती है। जी हाँ दोस्तों, सामने देखने वाली चीज़ ये एक ऐसी चीज़ है, ऐसा फर्टिलाइज़र है जो कि अगर मार्च महीने से पहले मोगरे के पौधे में इस्तेमाल किया जाए तो मार्च महीने तक ये मोगरे के पौधे को कुछ ऐसा कर देगी, ऐसा अपडेट दिखाएगी जिसे देखकर शायद आप इसके अलावा और फर्टिलाइज़र भूल जाएंगे। तो दोस्तों, इसके बारे में मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे Indian beauty garden YouTube channel पर। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानेंगे आगे। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, जिन लोगों ने मोगरे का पौधा अपने घर पर लगाया हुआ है उन लोगों के लिए ये वीडियो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है। इसलिए दोस्तों, वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें और पूरे ध्यान से देखें, जिससे आपकी समझ में पूरे तरीके से आ सके। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, मोगरे के पौधे के लिए मार्च का महीना सबसे खास माना गया है, क्योंकि दोस्तों मोगरे के पौधे पर मार्च के महीने में ही नई बहार आती है। मोगरे का पौधा पूरे तरीके से फ्लावरिंग मार्च के महीने में ही कर पाता है। और दोस्तों, मार्च के महीने में हमारा मोगरे का पौधा सही तरीके से फ्लावरिंग कर पाए, इसलिए हमको अपने मोगरे के पौधे में मार्च के महीने को आने से पहले ही कुछ ज़रूरी काम करने होंगे और कुछ ज़रूरी फर्टिलाइज़रों का भी इस्तेमाल करना होगा, जिससे हमारा मोगरे का पौधा मार्च के महीने में पूरे तरीके से फ्लावरिंग कर सके। तो आइए अब मैं आपको बता देता हूँ आखिर में वो कौन से ज़रूरी काम हैं और कौन से ज़रूरी फर्टिलाइज़र हैं जिनका इस्तेमाल हमको अपने मोगरे के पौधे में करना है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला काम हमारा आ जाता है, सामने आप जो देख पा रहे हैं ये मैंने एक कैंची ली है और कैंची की मदद से मैं इस मोगरे के पौधे की पिंचिंग कर रहा हूँ। तो दोस्तों, ये सब आपको फरवरी के महीने में ही करना है, यानी कि मार्च का महीना आने से पहले ही ये सब हमको कर देना है, जिससे हमारा मोगरे का पौधा मार्च के महीने तक पूरे तरीके से फ्लावरिंग करने के लिए तैयार हो जाए। तो दोस्तों, हमने अपने इस पौधे की पिंचिंग तो कर दी है। इसके अलावा अब हमारा दूसरा काम ये आता है पौधे की मिट्टी की अच्छे तरीके से गुड़ाई करना। इसकी गुड़ाई दोस्तों हम कुछ अलग तरीके से करेंगे। तो मैं आपको बता दूं, सबसे पहले हम इसकी गुड़ाई करेंगे तो गुड़ाई हमको कितनी गहरी करनी है। मान लीजिए अगर हमारा मोगरे का पौधा एक सीमेंट वाले गमले में लगा हुआ है तो इसके लिए हमको अपने पौधे की दो से तीन इंच गहरी गुड़ाई करनी है।
दो से तीन इंच गहरी गुड़ाई करने के बाद में हमको इस मिट्टी को अच्छे तरीके से महीन कर देना है। अब देखिए दोस्तों, हमने अपने इस पौधे की मिट्टी को दो से तीन इंच गहरी गुड़ाई करके इस मिट्टी को बिल्कुल महीन भी कर दिया है। तो आइए दोस्तों, अब हम जानेंगे अपने मोगरे के पौधे के लिए वो ज़रूरी खाद, वो ज़रूरी फर्टिलाइज़र जिनके इस्तेमाल से हमारा मोगरे का पौधा मार्च के महीने में अच्छे तरीके से फ्लावरिंग करता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला फर्टिलाइज़र आप देख रहे हैं। तो देखिए, मोगरे के पौधे के लिए हमने यहाँ पर तीन चीज़ें ली हुई हैं। तीन चीज़ें हैं दोस्तों, आपको इन तीनों चीज़ों का इस्तेमाल अपने मोगरे के पौधे में कैसे करना है, आइए मैं आपको बताता हूँ। देखिए दोस्तों, सबसे पहली चीज़ आप देख रहे हैं, ये हमने पोटास ली है। इस पोटास का इस्तेमाल हमको कैसे करना है, ये मैंने आपको शुरुआत में दिखाई थी, उस कटोरे में घोल कर दिखाई थी। तो दोस्तों, इसका इस्तेमाल हमको घोल कर ही करना है। इसके अलावा बात आ जाती है इस दानेदार सीवीड की। तो दोस्तों, इस दानेदार सीवीड का इस्तेमाल हमको कैसे करना है, आइए मैं आपको बता दूँ। देखिए, सामने आप देख रहे हैं, ये मैंने लगभग एक साल पुरानी गोबर की खाद ली है और इसी एक साल पुरानी गोबर की खाद में मैं उस दानेदार सीवीड को मिक्स कर लूँगा। और दोस्तों, मिक्स करने के बाद में हम इस खाद को अपने मोगरे के पौधे में इस्तेमाल करेंगे। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं, इन दोनों चीज़ों को हमने यहाँ पर मिक्स कर दिया है। और दोस्तों, मिक्स करने के बाद में हमको इसको ऐसे ही छोड़ देना है। सबसे पहले हम इस एक और फर्टिलाइज़र को बना के तैयार करेंगे। तो देखिए, इस दूसरे फर्टिलाइज़र को हम कैसे बनाएंगे। सबसे पहले आप देख सकते हैं, हमने यहाँ पर एक चम्मच पोटास ली हुई थी और उस पोटास के साथ हमने यहाँ पर आधा लीटर पानी लिया है। आधा लीटर पानी में ये हमने घोल कर पूरे तरीके से तैयार कर दिया है। अब दोस्तों, हमारी तीनों चीज़ें यहाँ पर पूरे तरीके से तैयार हैं, आप देख सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम अपने मोगरे के पौधे में इस्तेमाल करेंगे उस खाद को, जो कि हमने गोबर की खाद में दानेदार सीवीड मिलाई थी। तो सबसे पहले हम उसी को अपने मोगरे के पौधे में इस्तेमाल कर देंगे, यानी कि इसकी मिट्टी में अच्छे तरीके से इसे मिक्स करेंगे। और दोस्तों, ये मिक्स हो जाने के बाद में हम अपने पौधे में इस्तेमाल करेंगे पोटास से बने हुए इस लिक्विड फर्टिलाइज़र को। तो दोस्तों, अब हमारा ये लिक्विड फर्टिलाइज़र पूरे तरीके से बनकर तैयार है और अब हम इसे अपने मोगरे के पौधे में डाल सकते हैं। तो दोस्तों, अब मैंने इन तीनों चीज़ों को इस्तेमाल करना मैंने आपको बता ही दिया है। इसके बारे में मैं आपको ये बता दूं कि इन तीनों चीज़ों का काम क्या है।
तो जानिए सबसे पहली चीज़ इस पोटाश से बने लिक्विड फर्टिलाइज़र का काम दोस्तों ये होता है, अगर हम इस फर्टिलाइज़र का प्रयोग अपने किसी फूल वाले पौधे में करते हैं या फिर किसी फल वाले पौधे में करते हैं तो दोस्तों उस पौधे पर ये फर्टिलाइज़र अधिक से अधिक पैदावार बढ़ाने का काम करेगा। इसके अलावा दोस्तों वो दो फर्टिलाइज़र थे गोबर की खाद में जो मैंने दानेदार सीवीड मिलाई थी, उन दोनों चीज़ों का एक साथ इस्तेमाल करना इनका काम मैं आपको बता दूँ। तो देखिए, गोबर की खाद में दानेदार सीवीड मिक्स करके और मोगरे के पौधे में इस्तेमाल करने से हमारे मोगरे के पौधे पर होता क्या है दोस्तों, एक तो मोगरे के पौधे में जब नाइट्रोजन की कमी होती है उसे गोबर की खाद पूरा करेगी। इसके अलावा गोबर की खाद में हम दानेदार सीवीड मिक्स करते हैं, उसका काम होता है पौधे की ग्रोथ तेज़ी से चलाना। इसीलिए दोस्तों हम इन दोनों चीज़ों का इस्तेमाल एक साथ करेंगे, जिससे हमारे पौधे की ग्रोथ भी तेज़ी से चल सके और उसमें नाइट्रोजन की कमी होगी वो भी पूरी हो सके। तो दोस्तों अब मैंने आपको इन तीनों चीज़ों को इस्तेमाल करना भी बता दिया है। इसके अलावा इन तीनों चीज़ों के फ़ायदे भी मैंने आपको बता दिए हैं। तो दोस्तों अब मैंने आपको मोगरे के पौधे से जुड़े वो ज़रूरी काम बता दिए हैं। इसके अलावा मैंने आपको ये भी बता दिया है कि अगर हम अपने मोगरे के पौधे में मार्च के महीने से पहले ही ये ज़रूरी काम कर देंगे तो हमारा मोगरे का पौधा मार्च के महीने में फूलों से पूरे तरीके से भरा रहेगा। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें वीडियो कैसी।